TCL 20R 5G एक brand new smartphone है और ये 5G phone है TCL की तरफ से इसमें आप सभी को अच्छे features देखने को मिलते हैं सो start करते हैं वीडियो को TCL 20R 5G की specification से यहां पे Android 11 out of the box देखने को मिलेगा Android 12 में upgrade भी कर सकते हो इस smartphone में future में 3 साल तक security updates मिलेंगे इस smartphone में तो security के मावले में काफी अच्छा रहेगा updates वगिर आपको 3 साल तक यहां पे इस smartphone में दिये जाएंगे 6.52 inch की HD plus की display दी गई है जो की 90 Hz की refresh rate वाली display है 180 Hz का touch sampling rate भी मिलता है और जो display technology इसमें लगाई गई है वो TCL की NXT Vision Display Technology है वहें पे बात करें इसके processor की तो Mediatek Dimensity 700 का 5G processor लगा हुआ है जो की काफी अच्छा processor है और वहें पे 4GB of RAM 64GB के onboard storage भी देखने को मिल जाती है इसी smartphone में आप चाहें तो storage को microSD card लगा के expand भी कर सकते हो और बात करें optics की तो पीछे की तरफ triple rear camera का setup मिल जाएगा जिसमें से 13MP का primary sensor 2MP का depth sensor 2MP का macro sensor दिया गया है और वहें पे जो selfie camera है वो unspecified है यानि mention नहीं किया गया कि कि इसने megapixel का दिया गया है water drop style notch में आपको selfie camera देखने को मिल जाता है TCL 20R 5G में 4500 mh की battery दी गई है android planet report की माने तो यह smartphone में fast charging का support नहीं दिया गया है और यह smartphone चार्ज होने में approximately 3.5 hours का टाइम लेता है यहां पी यह बात ध्यान रखने वाली है TCL 20R 5G में जो है rear camera setup rectangular housing में मिलेगा और जो इसका fingerprint sensor है वो भी पीछे की तरफ ही दिया गया है बात करें display के bezels की तो आपको sides के bezels तो पतले दिखेंगे और जो नीचे का chin है वो slightly thicker chin आप मान सकते हो और जो volume rocker है power button है यह जो है आपको right spine में देखने को मिल जाएंगे smartphone के और वहीं पर USB type C port दिया गया है तो यहां पर USB type C port दिया गया तो यानि आपको fast charging का support भी मिलना चाहिए और वहीं पर speaker grills भी side में देखने को मिल जाते हैं तो बात करें price की तो इसका price Netherlands में around 15,600 रूपीज है और अभी तो यह इंडिया में launch नहीं हुआ है black and blue color options में available है comment box में and TCL की तरफ से जो यह एक smartphone है 5G smartphone है जो है जल्दी में भी इंडिया में भी यह देखने को मिल सकता है क्योंकि जो है अभी तो इंट्रोड्यूस किया गया है थोड़े बहुत European markets में पर अभी information नहीं है कि यह जो है Indian market में कब आएगा तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को जो है शेर करना लाइक करना कमेंट करना सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नहीं हो तो मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में आप सब्सक्राइब करना था हूँ झाने है वीडियो मेंट करना